हलो दोस्तों पी डब्लू आइस के इस यूट्यूब चैनल पे आप सब का स्वागत है पिछले हपती की जो इंपोर्टन साइंस एंट टेक्नोलजी से जुड़ी हुई गटना हैं उन सब को लेकर मैं आप सब के सामने हाजर हूँ तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पहली गटना पानी वहां पर मौझूद है यह तो पहले से भी हमें पता था कि वहां के उत्री ध्रू धच्री ध्रू वह पर पानी मौझूद है बर्व के रूप में क्या इसमें डिफरेंस क्या रहा जो यह खोच की गई इसमें डिफरेंस क्या रहा इसमें डिफरेंस यह रहा कि पहले ह में ये बात पताती कि वहां के ध्रूओं पर पानी मौझूद है वो भी बरफ के रूप में मौझूद है लेकिन इस बार जो पानी मिला है वो पानी जो है वो तरल रूप में मिला है और जो आपकी मंगल की उपरी लेयर है यानि जो इसकी सतह है उस सतह के नीचे चटानों के अंदर सुरच्छित है और महासागर के रूप में है यानि एक पूरा का पूरा अगर मैं सिंपल वे में बात करूँ तो पूरा का पूरा महासागर जो है वो मंगल ग्रह की सतह के नीचे मौजूद है अब आप कहेंगे कि सर ये बात पता कैसे चली ये बात पता चली मंगल ग् क्या है मंगल ग्रह जो जो यह रिसर्च हुआ उस रिसर्च पेपर का नाम क्या है मंगल ग्रह के मद्ध क्रस्ट में तरल जल और यह अधन प्रकाशित हुआ जिस पत्रिका में उसका नाम है PNAS Proceedings of the National Academy of Sciences ठीक है अब इसमें किया कैसे गया यह बात पता कैसे चली कि मंगल ग् क्रस्ट है उसके नीचे जो है वो पानी मौजूद है तो इस बात का पता करने के लिए एक विशेश Spacecraft बेजा गया था नासा ने इसे भेजा था जो कि एक लेंडर भीशन था लेंडर मिशन का मतलब यह होता है कि आसा space craft जो की किसी ग्रह की सतह पर land करे, वहाँ पर मतब उसकी सतह पर land करे, तो उसे lander बोलते हैं, तो एक lander space craft भेजा था, जिसका नाम था insight, थीग है, insight lander, तो याद रखिए, एक नासा ने एक Mars के उपर, Mars की सतह पर, एक insight lander भेजा था तो इस insight lander ने क्या किया कि इस insight lander जो मौझूद था जो ये spacecraft भेजा गया था इसके अंदर एक machine लगाई गई थी जिसको सिस्मो graph कहते हैं सिस्मो graph वो machine होती है जो भूकमपी जो घटनाएं होती है उनकी जाच करने का काम करती है भूकमपी घटनाओं को sense करन उन्हें सिस्मो graph कहते हैं तो जो insight lander था उसके अंदर सिस्मो graph लगा हुआ था और इस सिस्मो graph ने लगबग लगबग 2018 से लेकर 2022 तक 2018 में ये वहाँ पर उत्रा था और 2018 से लेकर 2022 तक इसने approximately 1300 से अधिक भूकमप जो है वो मंगल पर महसूस किये 1300 से अधिक भूकमपों को मंगल ग्रह पर जो है उसने क्या किया observe किया उसके data इकठा किये उसके आकड़े इकठा किये और उन भूकमपी घटनाओं के आधार पर उन भूकमपी जब भूकमप होता है तो आपको ये बात पता होगी कि जब भूकमप कहीं पर भी एक तरीके से भूकमप की घटना होती है तो वहाँ पर विभिन प्रकार की तरंगे उत्पन होती है तो जब वहाँ पर मंगल ग्रह पर भूकमप पाया या मंगल कंप भी आप उसे बोल सकते हैं भूकमप हम लोग अर्थ के लिए बोलते हैं तो मंगल कंप भी बोल सकते हैं तो 1300 मंगल कि छलने वाली जो तरंगे होती है जब भूकम पाता है तो इसका जब अध्यन किया गया तब यह बात पता चली की भया है। मंगल के वो पानी जो है वहाँ पर मौझूद है तो ये पानी कितना नीचे मौझूद है तो ये हमारा इंसाइट जो है वो लेंडर था तो इसने जो है भुकमपी घटनाओं का अध्यन किया तो पता ये चला कि लगबग साले 11 किलोमीटर से लेकर 20 किलोमीटर की गहराई में ये पानी मौझूद है और बहुत सारी चत्ताने मौझूद है उन्ही चत्तानों के अंदर ये पानी जो है वो फसा हुआ है और पूरा का पूरा समंदर भरा हुआ है बहुत बड़ा एरिया है जो कि पानी से भरा हुआ है यानि कि पूरा का पूरा समंदर यहाँ पर इसके नीचे मुझूद है साड़े 11 से लेकर 20 किलोमीटर की मंगल ग्रह की सतह के नीचे अब बात ये होती है कि सर यह पानी आया कैसे यह पानी आया कैसे होगा तो माना यह जा रहा है कि कभी एक वक्त में मंगल ग्रह पर बहुत अच्छा पानी मौझूद था उसकी सतह पर पानी मौझूद था वहाँ पर समुंदर मौझूद थे वहाँ पर नदिया मौझूद थी वहाँ पर नहरे मौझूद थी सारी चीजें वहाँ पर मौझूद थी जैसे कि पृत्वी पर आज मौझूद है और इन्हीं जो ये जो समंदर मौजूद था मंगल पर ये जो नदिया मौजूद थी इन्हीं से रिस रिस कर पानी यानि इन्हीं से रिस रिस कर पानी जो है वो क्रस्ट के नीचे गया और जाकर कहां पर जो मंगल के नीचे जो गहराई में मौजूद जो पत्थर हैं जो चट आज जो है मंगल ग्रह की सतय पर नदियां और एक समुद्र तो नहीं मौझूद है लेकिन मंगल ग्रह की सतय के नीचे आज भी वही पुराना पानी जो की रिस्कर पहुंचाता वो आज भी मौझूद है समुदर की तरह से तो ये जानकारी हमें मिली है तो ये बड़ी खोज ह और ये मानवता के लिए बहुत बड़ी खोज है क्योंकि अब अगर मंगल की ग्रह सतय के नीचे इस बात का पता हो गया है कि वहाँ पर पानी मौझूद है वहाँ पानी भरपूर मात्रा में मौझूद है तो कम से कम अगर मंगल ग्रह पे बसने की जो हम योजना बना रहे ह है मानो योजना बना रहा है तो कम से कम पानी की समस्या खासकर कि तरल रूप में पानी की समस्या जो हमें फ्यूचर में होती वहाँ पर बसने के बाद वो खतम हो जाएगी और दूसरा क्या है फाइदा दूसरा फाइदा ये है कि अब अगर वहाँ पानी मौझूद है तो ह हो सकता है हो सकता है उस पानी के अंदर जीवन भी मौजूद हो मतलब क्योंकि प्रित्वी पर भी आपको पता होगा कि प्रित्वी पर भी जो जीवन मौजूद रहा मौजूद हुआ यह जीवन की उत्पत्ति जो हुई वो कहां पर हुई थी पानी में समुंदर में हुई थी तो अगर वहाँ समुंदर मौजूद है तो definitive वहाँ पर most probably बहुत ऐसी संभावना है कि वहाँ पर किसी ना किसी रूप में जो है वो जीवन मौजूद होगा तो ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है तो एक तो आप अगर future में वहाँ बसना चाहते हैं तो आपकी पानी की समस कावना है वो भी अब बहुत ज़्यादा जग गई है कि अब जीवन वहाँ पर मिल सकता है अब आगे research की बात है कि आप आगे क्या-क्या चीज़ें होंगी तो वो अभी भविश में देखा जाएगा लेकिन इस हफते की बहुत बड़ी खोस्ती मंगल ग्रह पर पानी मिलना यानि remote sensing satellite को launch किया अब आप कहेंगे कि sir EOS08 जो है इसका full form क्या है तो इसका full form है Earth Observational Satellite ठीक है प्रित्वी अवलोकन उपग्रा ये एक प्रकार का remote sensing satellite है कैसा satellite है बच्चों ये एक तरह का remote sensing satellite है ठीक है remote sensing satellite है अब आप कहेंगे ये satellite क्या होते है remote sensing satellite क्या होते है सुधूर सम विदन उपग्र क्या होते हैं ऐसे उपग्र जो पृत्वी के चारो तरफ चकड़ल लगाते हैं पृत्वी के चारो तरफ लो अर्थ और्विट में निम्न भू कच्छा में या नि पृत्वी से लगबग 200 से लेकर 2000 किलोमीटर की कच्छा में चक्कल लगावते हुए पृत्वी की सतह के बारे में पृत्वी के समुद्र के बारे में पृत्वी के परियावरण के बारे में पृत्वी के परियावरणी बदलाओं के बारे में ठीक है जो पृत्वी के खनीश बरदार्थों के बारे में स समुद्रों, समुद्र के अंदर जो संसादन है, उनके बारे में, इन सब के बारे में जानकारी इकठा करते हैं, डेटा इकठा करते हैं, आंकले इकठा करते हैं, ऐसे सेटलाइटों को remote sensing satellite या सुदूर समवेदन उपग्रह के नाम से जानते हैं, सुदूर समवेदन उपग्र के बारे में प्रित्वी के खनिजों के बारे में प्रित्वी के परियावरन के बारे में बहुत सारी जानकारियां इकठा करेगा आकड़े इकठा करेगा और हमें ये आकड़े जो है वो एविलेबल कराएगा हमें हमें एविलेबल कराएगा जिसका उपयोग हम फ्यूचर में research में कर सकते हैं बहुत सारी योजनाएं मनाने में कर सकते हैं ठीक है हर तरीके से कर सकते हैं तो यह जो EOS 08 उपगरे को भेजा गया इसमें एक चीज और EOS जो उपगरे भेजा गया इसमें एक और चीज लगाई गई है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा important है अचा इसे क कहा भेजा गया, कितने किलोमीटर पर भेजा गया तो याद रखिएगा low earth orbit में 475 किलोमीटर की उचाई पर यानी पित्वी की सतह से लगबख 475 किलोमीटर की उचाई पर इसे भेजा गया है निम्ण भूक अच्छा में इसे भेजा गया है इस उपगरे के साथी साथ जो है वो Space Kids India का, Space Kids India एक तरीके की organization है, तो उसका एक उपग्रह भेजा गया है, SR00 Demo Set नाम का एक उपग्रह, एक experimental satellite भेजा गया है, एक तरीके से कह सकते हैं, प्रायोगी को उपग्रह भेजा गया है, जो की अर्थ, मतब अर्थ की observation वेगरा करेगा, लेकिन ये Space Kids India, ये बच्चों को और खास कर कि ये Space Kids India है, ये क्या करता है, छोटे बच्चों और खास कर स्कूल जाने वाले बच्चों या लड़कियों के, जो लड़कियां होती है, जो बच्चियां होती है, उनकी मदद से satellite तयार करके उनको प्रोचसाहित करता है, और उनके satellites को जो है, वो भेजने में मद करता है, ठीक है, तो ये Space Kids India, तो एक तरीके सी हमारी नई जेनरेशन जो आ रही है, उसको प्रोचसाहित करने वाली organization है, जिसमें वो टेक्निकली जो है, उनकी मदद करके उनसे satellites या उस तरीके की instruments तयार करवाती है, ठीक है, तो उसका एक छोटा सा उपग्रा जो है, उसे भ और CIC Ultra Violet Dosimeter कहते हैं, इसे इसके साथ जोड़ दिया गया है, अब ये जो instrument है, यानि ये जो उपकरन जोड़ा गया है, ये कब काम आएगा, जब हम लोग गगन यान भेजेंगे, गगन यान मिशन जिसमें हम मानो को अंतरिश मिशन भेजने वाले हैं 2026 में, तो 2026 में जब ह गगन यान मिशन को एक तरीके से सेंस करने का काम, उस पर नजर रखने का काम, यानि जब हमारे गगन यात्री यानि की हमारे जो astronaut हैं, जब astronaut जो है, इस पेस कैपसूल में, जिसे crew module कहा जा रहा है, जिसके अंदर ये बैठे होंगे हमारे astronaut जो हमारे अंतरिश यात्री हैं, तो ये अंतरिश यात्री जिस स्पेस कैपसूल के अंदर या crew module के अंदर बैठे होंगे और प्रित्वी का चक्कर लगा रहे होंगे, तो वो सही से चकर काट रहे हैं, सही से उनका movement हो रहा है, उनके स्पेस कैपसूल में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, या इन में जो भी motion होगा, उसके बारे में observation करने का काम, उस पर नजर रखने का काम जो है, वो ये instrument करेंगे, जो EOS08 के साथ भेजे गए हैं, तो एक तरीके के बहुत सारे sensors लगे होंगे, खास करकि ultraviolet vikran की इसके अंदर से जो ultraviolet radiation को, ultraviolet vikran को sense करने की capability होगी, जो की गगन यान mission के, जो crew module है, उसके crew module है, उसके अंदर, मतब जो crew module है, जिसके अंदर हमारे गगन यातरी बैठेंगे, एस्टोनाट्स बैठेंगे, तो उनके अंदर से निकलने वाली जो ultraviolet radiation होगी, उसकी मदद से क्या करेगा, ये EOS08 के साथ भेजा गया, ये sensor उसको observe करता रहेगा, उसको sense करता र तो टोटल बात ये है, सिंपल बात ये है, कि हम जब गगन यान mission भेजेंगे, अपने अंतरी चयात्रियों को मानों वहाँ पे अंतरी चयात्री में भेजेंगे, तो उन पर नजर रखने का काम, कि वो सही से काम कर रहा है, कि नहीं काम कर रहा है, वो crew module जिसके अंदर हमारे अंतरी चयात्री बैटे होंगे, तो उस पर नजर रखने का काम जो है, इस instrument का होगा, जिसे पहले ही भेज दिया गया है, EOS08 के साथ में, ठीक है, अब ये जो भेजा गया है बच्चों, इसे भेजा गया है हमारे SSLV से, Small Satellite Launch Vehicle D3 से भेजा गया है, D3 का मतलब ये है कि Demonstration 3rd, यानि कि SSLV का ये ये तीसरा परिच्छन था, तीसरा डेमो था, कि मतलब SSLV क्या है, पहले ये बास समझ लीजे, ये SSLV एक रॉकेट है भारत का, जिसे Small Satellite Launch Vehicle कहते हैं, ये जो रॉकेट है, ये जो उपगरा प्रच्छेपन यान है, ये जो रॉकेट है, या ये लॉ ठीक है, तीन सो से लेकर 500 किलोग्राम के सेटलाइट को, ये लगबग लगबग 500 किलोमीटर की लो अर्थ और्बिट में भेजने की छमता रखता है, ठीक है, SSLV, तो Small Satellite Launch Vehicle भारत का एक अंत्रिच यान है, भारत का एक लांच वेकिल है, भारत का एक रॉकेट है, जो ठो स सीदनों से चलता है, तीन सो से लेकर 500 किलोग्राम के सेटलाइट को 500 किलोमीटर की लो अर्थ और्बिट में छोड़ने की छमता रखता है, ठीक है, रखता है, और सबसे खास बात इस SSLV की ये होती है, कि इस SSLV को जैसे कि हम लोग PSLV, यानि कि और भी अंत्रिच यानों से अगर हम किसी सेटलाइट को लांच करें, PSLV से, GSLV से, तो उनको अंत्रिच ये सेटलाइट को लांच करने में कम से कम 3-4 महीने का वक्त चाहिए, मतब अगर आप PSLV यान से अगर अपने सेटलाइटों को भेजना चाहें, या GSLV यान से सेटलाइटों को भेजना चाहें, तो कम से कम तीन से चार महीने की तयारी चाहिए होती है, तीन से चार महीने का वक्त चाहिए होता है कि आप सैटलाइट को भेजने में, यानी पूरा यान बनाने में, ठीक है, लाउंच वहकिल बनाने में, सैटलाइट को रखने में, फिर उसके बाद उनको लाउंच करने में, कमसम 3-4 महीने का वक्त लगता है तो किसी भी यान से अगर किसी सैटलाइट को लॉंच आप करेंगे जाए PSLV से GSLV से जो भारत के इसरों के पास है तो 3-4 महीने का वक्त लगता है लेकिन SSLV से अगर आप लॉंच करेंगे तो SSLV की मदद से सिर्फ 72 घंटे के अंदर लॉंचिंग की जा सकती है सैटलाइट की तो आजकल जैसे जमाना है न कि आप अच्छा प्रोड़क्ट दीजे जल्दी प्रोड़क्ट दीजे और आप जल्दी का मामला नहीं रह गया अब तुरंद तुरंद क्विक हमें डिलिवरी दीजे तो वही वाले बात आजकल हो उसी तरीके से हमारे आजकल स्पेस लॉंचे में भी हो गई है कि अगर एमर्जंसी में कोई सैटलाइट भेजना हुआ या जल्दबाजी में कोई सैटलाइट भेजना हुआ तो हमारे PSLV, GSLV जो है वो काफी वक्त लगाएंगे SSLV लेकिन से 72 गंटे के अंदर आपके सैटलाइट को लॉंच कर देगा तो ये बढ़िया एक तो अच्छा लॉंच कर रहा है ठीक है सस्ते में लॉंच कर रहा है और साथी साथ बहुत कम समय में लॉंच कर दे रहा है तो इस स्पेशल्टी के साथ इसको बनाया गया है SSLV को और इस SSLV की ये तीसरी उडान थी और तीसरी डेमो उडान थी मतलब कि पहली उडान इससे SSLV से लॉंच किया गया तो वो फेल हो गया दूसरी उडान इससे की गई सेटलाइट को लॉंच किया गया वो सफल हो गया और तीसरी उडान ये जो की गई ये भी सफल हो गई तो finally जो है अब ये माना जा रहा है कि ये पूरी तरीके से सफल हो गया याणि कि SSLV की ये जो प्रायोगिक उडान थी जो एक डेमो उडाने थी वो पूरी तरह से सफल हो चुकी है और अब जो है वो SSLV को कमर्शिली यूज़ किया जा सकता है आप इस SSLV की मदद से आप निश्चित होकर जो है किसी भी सैटलाइट को लाँच कर सकते हैं तो SSLV क्या है बच्चों SSLV स्मॉल सैटलाइट वहकिल है जो कि ठो सीदनों से चलता है 300-500 किलोग्राम के सैटलाइट को 500 किलोमीटर की लो अर्थ और बिट में निम्न भूक अच्छा में छोड़ने की चमता रहता है उसे मात्र 72 गंटे के अंदर इससे सैटलाइटों को लाँच किया जा सकता है ठीक है तो यह काफी टरीका होता है यानि कि अलस्च क्वास करके हमरे मस्तिश्क के मस्तिशक की जो इमेजिंग होती है खत बो मस्तिश surfing है जो भी खटN घट रही है कैसे हमारी कोशिकाएं काम कर रही है कैसे हमारा आहारा जो है ब्रेन फंक्शन कर रहा है तो इसको जाचने का एक तरीका है आपने MRI सुना होगा, Magnetic Resonance Imaging सुनी होगी, ठीक है, आपने CAT सुना होगा, PET सुना होगा, Positron Emission Tomography सुनी होगी, ठीक है, इसी तरीके से आपने CT Scan सुना होगा, जिसे Computed Tomography Scan बोलते हैं, तो जैसे CT Scan होता है, MRI Scan होता है, वैसे ही एक MRI और आ गया है, यह पहले से भी मौझूद है, लेकिन मतलब यह काफी चर्चा में रह रहा है, जिसे F-MRI, जिसे Functional Magnetic Resonance Imaging कहते हैं, तो अब आप कहेंगे सर, जब CT Scan है, MRI है, तो F-MRI कैसे different है, कैसे अलग है हमारे CT Scan से या normal MRI से, तो याद रखिएगा बच्चों, यह बहुत important question है, कि आखिर यह कैसे अलग है, तो जैसे आप CT Scan करते हैं, MRI करते हैं, तो ऐसी condition में क्या होता है, कि एक static image आती है, मतलब कि जो उस वक्त कोई भी घटना अगर घट रही है, ठीक है, घटना घट रही है, आपके brain के अंदर, आपके मस्तिश के अंदर, तो सिफ यह वो उसी वक्त की photo लेकर आपको दे देगा, ठीक है, फंक्शनल MRI करता है, यानि आपका brain इसमें क्या है, कि एक समय पर की जो जिस वक्त आपका MRI किया जाएगा, बस उसी वक्त की image दे देगा, ठीक है, लेकिन फंक्शनल MRI से लिए इसको कहा जाता है, कि आपका brain कैसे कैसे function कर रहा है, कैसे कैसे आपके brain के अंदर सारे की सारी activity हो हो रहे होते हैं, उसको ये क्या करता है, नापने की कोशिश करता है, उसकी image लेनी की कोशिश करता है, उसकी image बनाने की कोशिश करता है, अब इससे फाइदा क्या होता है, इससे फाइदा ये होता है, कि जैसे कोई भी मानसिक रूप से बीमार है, या कोई इसको brain diseases हैं, तो सिर्फ आपकी diseases नहीं दिखाएगे, वो disease की वज़े से आपके brain पर क्या effect हो रहा है, क्या प्रभाव पढ़ रहा है, उस प्रभाव को ये दिखाने में capable होगा, तो इसने तो बिमारी बता दी, इसने बिमारी बता दी, कि ये बिमारी है, यहाँ पर कुछ मौझूद है, या में होती है, अब ये functional MRI scan क्यों चर्चा में है, क्योंकि जो depression के मरीज है, जो कि अवसाच से पीडित मरीज है, ऐसे मरीज जो कि depressed रहते हैं, depression आपको पता है कि एक बहुत बड़ा रोग है, जिसको लोग छुपाते हैं, जिसको जिस पर ज़्यादा लोग बात नहीं करते हैं, लेकिन ये दुनिया में बहुत सारे लोग इससे प्रभावित होते हैं, सबसे बड़ी बात ये है, कि जिसको ये होता है, उसको खुद नहीं पता होता है, और पता भी होता है, तो दूसरों से अपनी बाते कह नहीं पाता है, तो दूसरों इससे serious नहीं लेते हैं, तो जो ल पारे में और आकने इकठा कर पाएं और जानकारी इकठा हो पाएं जिससे कि इसका बेहतर इलाज बेहतर इसका solution निकाला जा सके कि कैसे depression या अवसास से पिडित मरीजों को इस बीमारी से इस दिक्कत से दूर किया जा सके जिससे कि उनकी जिन्दगी बेहतर हो सके ठीक है यह functional magnetic resonance imaging होती है यह रक्त oxygen के इस तरक को माप कर मस्तिष की गतविदी का पता लगाती है यानि कि यह जो मस्तिष की गतविदी होती है functions होते है वो हमारी जो blood के अंदर oxygen मौझूद होती है उस oxygen के amount को यह क्या करती है capture करती है उसकी images लेती है और फिर उस हिसाब से उस base पर जो है वो यह image तयार करती है functional image तयार करती है जिससे brain के function का पता चलता है सही function का पता चलता है उसमें कोई दिक्कार अगर वो pattern oxygen की कमी होती है या oxygen की अधिक्ता होती है तो इससे पता चल जाता है कि brain जो है वो मतब उसकी oxygen के level की कमी या उसकी अधिक्ता इस बात को show करती है कि फिर नेक्स जो है काफी चर्चा में रहा है M.Pox यानि Monkey Pox को अंतर रास्टी चिंता का सारविजनिक स्वास्थ आपात काल घोशित कर दिया गया है। सिमिती ने Monkey Pox को अंतर रास्टी चिंता का सारविजनिक स्वास्थ आपात काल घोशित कर दिया है। जिसे Monkey Pox Virus कहते हैं तो Monkey Pox Virus से होने वाली ये disease है तुरी दुनिया में इसके लिए जो है वो Health Emergency घोशित कर दी गई है। ये वाइरस से होने वाली disease है फैलती कैसे है तो ये Zoonotic disease है। ऐसी disease जो कि जानवरों से फैले उसे Zoonotic disease के नाम से जानते हैं तो जानवरों से फैलने वाली disease को Zoonotic disease के नाम से जानते हैं। तो किस जानवर से ये फैलती है ये गिलहरी से फैलती है डॉर्मिस से फैलती है कुछ बंदरों और चूहों जैसे जानवरों से फैलने का काम चूहों तरह बंदरों से फैलती है और जब कभी भी ये जानवर ठीक है किसी को काट लेते हैं खरोच लेते हैं या उनके मांस को आप खा लेते हैं जैसे कई देशों में अफरीकन देशों में जो बंदरों के मांस को खाया जाता है या चुहे गिलहरी को खाया जाए तो अगर चुहे गिलहरी को खाया जाए यानि उनके मांस का सेवन किया जाए या वो आपको अटैक करके आपके खरोश मार दें या आपको काट लें तो इस से ये बिमारी जो है इनसानों में फैल सकती है तो याद रखेगा इन जानवरों से फैलती है वाइरस वाइरस होने वाली डिसीज है और साथी साथ जो इसके कैरियर होते हैं ये जूनाटिक डिसीज भी है मतलब कि जानवरों से फैलती है तो वाइरस होता है main cause, लेकिन उसको फैलाने का काम जो करता है, वो कौन करते हैं, हमारे जानवर करते हैं, और ये इनसानों में भी आसानी से फैल जाती है, और इनसानों में जब ये फैलती है, तो ये किसी भी इनसान, कोई भी इनसान जिसको monkey pox होता है, ठीक है, monkey pox होता है, अगर उसकी skin to skin contact हो स्टाफित करता है तो इससे भी मंकी बॉक्स डिसीज जो है मंकी बॉक्स डिसीज से प्रभावित व्यक्ति से नॉर्मल व्यक्ति में फैल सकती है इसके इसके अलामा अगर हसल में मंकी पॉक्स में होता है क्या है छोटे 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 चूटे छोटे खूटे खूप सारी बौडी में दाने निकलाते हैं ठीक है और यह होता ना चिकर पांक फैल सकती है इसके अलामा ये माना जाता है कि एक pregnant women जो होती है जो अगर गरवती महिला है अगर उसको monkey pox हो गया तो अपने बच्चे में भी इसे transfer कर सकती है अपने जो उसके गरव में पल रहा बच्चा होता है जो उसके गरव में उसके गरभाशे में बच्चा पल रहा होता तो उससे भी ये फैल सकती है अगर फैल जाती है तो फैल जाती है तो फिर इसमें होता है क्या है इसकिन रैशे होते हैं मैंने आपको बताया पूरे इसकिन पर पपड़ियां पढ़ जाती है खुब दे से बुखार आता है जाड़ा दे कर बुखार आता है चिल फीवर आता है इसके अलामा सर में दर्द होता है, इसके अलामा ठकावट मैसूस होती है, इसके अलामा सोर थ्रोट हो जाता है, गले में खराश हो जाती है, इसके अलामा जो है वो नाग बंद होने लगती है, जकलंसी हो जाती है, नाग में जकलंसी हो जाती है, स्टफी नोज हो जाती है, ल बहुत painful disease है, बहुत दर्दनाग disease है, बहुत दर्द होता है body में, और खास कर कि वो जो मैं बता रहा हूँ, पूरी body में जो चकते पड़ जाते हैं, पूरी body में जो दाने निकल आते हैं, वो बहुत painful होता है, वो एक तरीके से सणन जैसा महसूस होता है, इसमें मौत बहुत जाती है तो इसको मतब इसको एक तरीके से कर आप प्रेकॉशन लेते हैं अपने आपको पर थोड़ा सा अपने बुखार उखार जो चरला उसको मैनेज कर लेते हैं तो इसमें सर्वाइव हो जाता है पेशन मौत होती है लेकिन यह नहीं है कि जिसको हो जाएगी उसको सिर्फ मौत ही मतब उसकी मृत्य हो जाएगी अगर इसका वैसे कोई पर्टिकुलर टीट्रमिन तो नहीं है लेकिन जो भी आपको बुखार उखार हो गया बस सेम्टोमेटिक ट्रेटमेंट इसका चलता है बाकी कुछ दवाएं जो हैं वो हैं एंटिवाइरल दवाएं हैं जो इसम बुखाता हैं जो इसमें असरदार होती है लेकिन मंकी पॉक्स के लिए कोई बश्यूब आप है ऐसा इसी कोई खास सब्सक्राइड बहुत है तो है मरी जाता है ठीक है मरी जाता है, कुछ cases में death भी होती है, लेकिन frequent death नहीं होती है, कुछ viral दवाएं कारगर हैं इस case में, लेकिन कोई specific disease के लिए viral दवा नहीं है, antiviral दवा नहीं है, तो ये कुछ disease, कुछ ऐसे ही इस हफते की काफी चर्चा में रहने वाली news थी, जिसको हम लोगों ने यहा और आगे इन चीजों के बारे में current affairs के, जो science and technology के current affairs है, उनको समझने की कोशिश करते हैं, तब कि तक के लिए, thank you so much and may God bless you all.